नमस्कार दोस्तों, जिस तरह से 12,460 Shikshak Bharti को लेकर सोशल मीडिया पर तरह-तरह के लोग एक्टिवेट हैं और जिस तरह से 12,460 Shikshak Bharti को लिया जा रहा है और जिस तरह से स्कूल आवंटन को लेकर तैयारी की जा रही है, कहीं ना कहीं एक समय ऐसा भी आ सकता है कि ये पूरी भर्ती प्रक्रिया रद्द हो सकती है। यहाँ तक कि दोबारा से पूरी प्रक्रिया को करवाया जा सकता है, यहाँ तक कि पूरे पदों को ही खत्म किया जा सकता है, कुछ भी हो सकता है। जिस तरह से 8 जनवरी को ढीला ढाली कर कर और एक दूसरे के भरोसे रहकर स्कूल आवंटन पर स्टेटस को हो गया और उससे छुटकारा आज तक नहीं मिल पाया और 5500 लोग जो नियुक्ति पत्र पाए वो नियुक्ति पत्र पाकर अपने घरों में बैठे रहे। और विभिन्न तरह की लोगों की बातों में आकर तरह-तरह के नए-नए लोगों को उन्होंने अपना पैसा दिया, यानी कि उनका सहयोग किया। इस उद्देश्य से वो सहयोग कर रहे हैं कि माननीय सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट से वह स्कूल आवंटन का रास्ता निकाल कर लाएँगे, उनको सुरक्षित करके लाएँगे, जबकि आप इस बड़ी गलतफहमी के साथ उनका सहयोग कर रहे हैं। मैं यहाँ पर किसी पार्टी का सहयोग करने को आपको नहीं कह रहा हूँ, सहयोग कर आप गलत लोगों को रहे हैं, इसलिए मैं आपको अवगत करा रहा हूँ, क्योंकि आप सोशल मीडिया पर एक सहायक अध्यापक की क्या मर्यादित भाषा होती है वो आप जिन लोगों को, गलत लोगों का सहयोग कर रहे हैं, आप उनकी भाषा को देखिएगा। और सबसे बड़ी बात, जो लोग शुरू से पैरवी करते आए हैं, चाहे अर्पित एंड श्रीवास्तव की टीम हो, चाहे वो मोहित एंड टीम, ये दोनों लोग शुरू से इस भर्ती की पैरवी करते आए, तो इन लोगों का सहयोग ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए था, क्योंकि ये लोग भर्ती को कहीं ना कहीं पूरी तरह से समझ चुके हैं। सिंगल बेंच से अर्पित एंड श्रीवास्तव टीम की जीत हुई, डबल बेंच से मोहित एंड टीम की जीत हुई, तो दोनों लोग अपने अपने पक्ष में माहिर थे और सुप्रीम कोर्ट से आप सभी चयनित शिक्षकों को शायद ये लोग निकलवा कर ला सकते थे सुरक्षित।
पूरे इक्यावन को अर्पित एंड टीम निकलवा के ला सकती थी और ज़ीरो को चयनित हों, चाहे वो आप तीस दिसंबर में चयनित हुए हों, चाहे सात जनवरी को, उनको मोहित एंड टीम निकलवा कर ला सकती है। लेकिन इसके बाद भी इन दोनों टीमों को छोड़कर तरह तरह के जो टीमें एक्टिवेट हो गई हैं और दावा कर रही हैं कि आठ मई को वो स्कूल आवंटन आपको करवा देंगी, वो दावे कितने सच हैं जिस जिस दावे पर आपने लाखों रुपए उनके खातों में डाल दिए हैं, वो दावे आपको आठ तारीख को पता चल जाएँगे। देख लीजिएगा, किसी भी प्रकार का स्कूल आवंटन का आदेश नहीं होगा, बल्कि भर्ती प्रक्रिया रद्द होने की कगार में पहुँच जाएगी। क्योंकि जो मुख्य टीमें हैं, जो शुरू से मामले को लड़ते आई हैं, अगर उनके पास फंड की कमी रहेगी तो वो मजबूत पैरवी नहीं करेंगे और स्थिति ये रह हो जाएगी कि न्यायालय भी नई चीज़ें समझ पाएगा और ये कर सकता है न्यायालय कि जो पहले से पाँच हज़ार लोग नौकरी कर रहे हैं, भाई उनको नौकरी करने दो, बाकी जितने पद रिक्त हैं इनको ख़त्म कर दो, सीधे सीधे इनको ख़त्म कर दो, क्योंकि ना तो यहाँ पर रूल सही से है, ना ये है, ना वो है, बहुत तरह के केस हैं, मामला पूरा तरह से गड़बड़ है, पूरी खिचड़ी है भर्ती, तो उसको यहाँ से ख़त्म कर दो। ये न्यायालय कर सकता है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि नियुक्ति पत्र पा लेने से ये तो होता नहीं है कि नौकरी कंफर्म हो गई है। नौकरी पाने के बाद, सैलरी उठाने के बाद लोगों की नौकरी चली जा रही है। आपने देखा है पश्चिम बंगाल में, बिहार में, मध्य प्रदेश में स्थिति बनी हुई है, तो कुछ भी हो सकता है। बाकी सच आपके सामने है। और रही बात आठ तारीख की सुनवाई वाली, तो अभी जो एडवांस कॉल लिस्ट आई है उसमें बारह हज़ार चार सौ साठ Shikshak Bharti का मामला नहीं है, उस हिसाब से सुनवाई नहीं होगी। मैंने ये भी आपको बताया है कि अगली जो लिस्ट आएगी उसमें चांसेस रहेंगे कि मामला लिस्ट हो सकता है, लेकिन बहुत कम चांसेस रहता है कि मामला लिस्ट हो, लेकिन लिस्ट हो जाए ज़्यादा अच्छी बात है। लेकिन एडवांस लिस्ट में भी मामला आना चाहिए था, जबकि नहीं आया है। बाकी जो चीज़ें थी मैंने आपके साथ शेयर की हैं। स्थिति बहुत ही ख़राब होती जा रही है। बारह हज़ार चार सौ साठ Shikshak Bharti की स्थिति जो सिंगल बेंच में थी, सिंगल बेंच से डबल बेंच में बहुत ज़्यादा ख़राब हुई, लेकिन कैसे कैसे वो मामला संभलता हुआ। और सबसे ज़्यादा मेहरबानी की बात रही जज साहब की, जज साहब ने मामले को संभाला और ऐसा ऑर्डर दिया कि भर्ती बहुत ही आसानी से पूरी हो रही थी, हो गई ही थी समझ लीजिए। इससे बेहतरीन और इससे अच्छा कोई ऑर्डर शायद ही देखने को मिलता कि सबको बराबर का मौका दिया गया था। अब जिसकी cut off ही चालीस हो, पैंतालीस हो, पचास हो, तो उसका सिलेक्शन किसी भी हाल में नहीं हो सकता है। इस चीज़ को वो लोग नहीं माने और उन्होंने इस मामले को चैलेंज कर दिया सुप्रीम कोर्ट में और दोबारा से मामला फंस गया। और अब यहाँ पर मामला फंसा कर वही लोग पैसा एकत्र कर रहे हैं, वही टीमें पैसा एकत्रित कर रही हैं। आपको यह आश्वासन दिलाकर, यह सपने दिखाकर कि आठ मई को जो सुनवाई है उसमें वो आपके विद्यालय आवंटन का आदेश करवा देंगी, ये आपको सपने दिखा रही हैं और इसी सपने के साथ जो है वो आपसे एक मोटी रकम वसूल चुके हैं।
और जो टीमें आपको अभी तक और आपकी भर्ती को यहाँ तक सुरक्षित लेकर आई हैं, चाहे वो मोहित एंड टीम हो, चाहे वो अर्पित एंड टीम हो, इन लोगों का सहयोग आप लोग नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इस तरह से आपका माइंड वॉश कर दिया गया है। इस प्रकार से दोनों टीमों को लेकर चीज़ें फैला दी गई हैं और कुछ टीमों की कमियां रही हैं कि विश्वास ही इन टीमों से उठ गया है आपका। लेकिन स्थिति यही है कि अगर भर्ती से कोई बाहर निकाल सकता है तो ये दोनों टीमें मिलकर ही इस भर्ती को सुरक्षित पूरा करा सकती हैं और जितने लोग नियुक्ति पत्र पाए हैं वो नौकरी आगे कर सकते हैं। अन्यथा आप देखते जाइएगा, मैं अभी से आपको जो चीज़ें बता रहा हूँ वो आने वाले समय में आप खुद देख पाएंगे और मैं तो आपको अपडेट देता रहूँगा कि क्या स्थिति होने वाली है। रास्ता पकड़ चुकी है भर्ती रद्द होने की स्थिति में, ये समझ लीजिए। फिर ये मतलब बहुत सारे लोग ये भी सोच रहे होंगे नहीं सरकार ने काउंसलिंग करवाई है, सरकार ने नियुक्ति पत्र दिया है, सरकार सब कुछ कर लेगी। तो सरकार कितना कर लेगी मैंने आपको बताया भी था और पिछली सुनवाई में आपने देख ही लिया था कि ये सभी चीज़ें केवल कहने के लिए होती हैं। और वही लोग कह रहे थे कि किसी को चंदा मत देना, किसी को चंदा मत देना, सरकार सब कुछ कर लेगी। जबकि मैंने कहा था कि बहुत कम स्थितियां हैं, मुसीबतें सामने आ जाएंगी और देखिए मुसीबतें आ गई। ठीक है, सिविल अपील में कन्वर्ट हो गया, सब कुछ हो गया, कितनी सारी चीज़ें बदल गई। तो ये वही लोग थे, वही टीमें थी जो नई नई टीमें बनी हैं और नए नए तरीके से आपको ये चीज़ें करें। और उनके कितने सारे ऑडियो वायरल हैं, क्या भाषा शैली है आपने देखा होगा, कितनी पोस्ट वायरल हैं, क्या भाषा शैली है, एक शिक्षक की क्या भाषा शैली होनी चाहिए और क्या है, ये भी आपने देखा होगा। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। गलत तरीके से, गलत स्थितियों में, गलत जगहों पर अपने पैसे को बर्बाद मत करें। बाकी आप सभी लोग शिक्षक बन चुके हैं, समझदार हैं, जैसा चाहे वैसा कर सकते हैं। सुनवाई आठ मई के अभी चांसेस ना के बराबर हैं। बाकी इंतज़ार करते हैं फाइनल लिस्ट का, अगर उसमें नाम आता है तो हम आपके साथ तुरंत वो चीज़ें शेयर करेंगे। लेकिन एक बार आपको फिर से सचेत करें, भर्ती पूरी रद्द होने की कगार की ओर बढ़ रही है।